Hello friends, welcome to royal study. दोस्तों आज के इस वीडियो में Delhi Police constable 2023 के स्पेशल एग्जाम का नेक्स्ट एनालिसिस आपके लिए लेकर आ चुके हैं। 24 नवंबर 2023 को हम 1st shift का एनालिसिस करेंगे। इससे पहले की जितनी भी शिफ्ट हुई है सारे का हम आपको एज इट इज एनालिसिस दे चुके हैं। अगर आपने उनकी PDF डाउनलोड नहीं की है तो आप सभी से रिक्वेस्ट है कि आप टेलीग्राम को जाकर ज्वाइन कर लीजिएगा, क्योंकि टेलीग्राम पर अब तक की जितनी भी PDF है सारी के सारी हम अपडेट कर चुके हैं। तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी। गाइज आपका आगे आने वाले किसी भी दिन किसी भी शिफ्ट में एग्जाम है तो आप हमें नंबर पर अपने क्वेश्चन जरूर से व्हाट्सअप करें। एग्जाम जैसे एग्जाम सेंटर से जैसे ही आप बाहर निकले तो तुरंत से आप हमें क्वेश्चन सेंड करने की कोशिश करें, क्योंकि हम आपको हंड्रेड एंड टेन परसेंट सटीक एनालिसिस दे पाएँ। क्लियर है? तो आइए स्टार्ट करते हैं आज के शानदार वीडियो को। काफ़ी अच्छे खासे क्वेश्चंस आज हमें मिल चुके हैं। क्लियर है? उससे पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है गाइस तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को ऑल पर सेलेक्ट कर दीजिएगा ताकि जो भी नया वीडियो है सबसे पहले आपको मिल पाए। साथ ही साथ एक स्पेशल अनाउंसमेंट है आपके लिए कि जल्द ही हमारी SSC GD की जो क्लासेस है वो स्टार्ट हो रही है, तो आप सभी, सभी इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल रखिएगा, बेल आइकन को ऑल पर सेलेक्ट रखिएगा, जिससे जैसे ही क्लासेस का कोई भी नोटिफिकेशन आएगा तो आपको तुरंत अपडेट मिल जाएगा। तो आइए हमारा जो पहला क्वेश्चन है आज का जीके करंट अफेयर का पहला क्वेश्चन है, रजिया सुल्तान के पिता का नाम क्या था? सही जवाब रहेगा, देखिए ये क्वेश्चन दो तरह से पूछा जाता है, सुल्ताना रजिया बेगम के पिता कौन थे या फिर रजिया सुल्तान के पिता का नाम क्या था। दो तरीके से क्वेश्चन आपका पूछा जाता है। इल्तुतमिश आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। रजिया सुल्ताना बेगम दिल्ली सल्तनत की शासक थी और वहां भारतीय उपमहाद्वीप की पहली महिला मुस्लिम शासक थी। उसने 1236 से 1240 तक दिल्ली सल्तनत पर शासन किया और उन्हें 1240 में उनके सौतेले भाई मुइजुद्दीन बहराम ने हराया था। ममलूक सुल्तान इल्तुतमिश सुल्ताना रजिया बेगम के पिता थे। और इल्तुतमिश की अगर अपन बात करें तो इल्तुतमिश जो था ये मामलुक वंश का शासक था। वहाँ कुतुबुद्दीन ऐबक का गुलाम था इल्तुतमिश। उसे देखिए उसने 1211 से 1236 तक दिल्ली पर सल्तनत पर शासन किया था और उन्होंने राजधानी को लाहौर से दिल्ली स्थानांतरित किया था। तो क्वेश्चन आपका पूछा जा सकता है कि बताइए किस शासक ने राजधानी को लाहौर से दिल्ली स्थानांतरित किया था, तो इन्होंने ही किया था, किसने? इल्तुतमिश ने। अगला क्वेश्चन है हमारा, माई एक्सपेरिमेंट विथ ट्रूथ के लेखक कौन है? सही जवाब रहेगा Mahatma Gandhi. My experiments with truth के लेखक है Mahatma Gandhi. The story of my experiments with truth नामक आत्मकथा जो है किसकी है? महात्मा गांधी की है, जो 1921 के शुरुआती दिनों से उनके जीवन को कवर करती है। यह साप्ताहिक किस्तों में लिखा गया था और उनकी पत्रिका नवजीवन में 1925 से 1929 तक प्रकाशित हुआ था। इसका अंग्रेजी जो अनुवाद है उनकी अन्य जो पत्रिकाएं हैं यंग इंडिया में भी किस्तों में दिखाई गई हैं या दिखाई दी। अब वही बात करें नेक्स्ट पॉइंट की, तो यह स्वामी आनंद और गांधी के अन्य करीबी सहकर्मियों के आग्रह पर शुरू किया गया था, जिन्होंने उन्हें अपने सार्वजनिक अभियानों की पृष्ठभूमि को समझाने के लिए प्रोत्साहित किया था। अगला क्वेश्चन है गाइस हमारा, वर्ष उन्नीस सौ संतानवे में भारत रत्न से किसे सम्मानित किया गया था? सही जवाब रहेगा गुलजारी लाल नंदा को, अरुणा आसफ अली और एपीजे अब्दुल कलाम।
आपसे यही पूछा था कि उन्नीस में भारत रत्न किसे मिला था। हो सकता है एक ही ऑप्शन दिया हो, हो सकता है तीनों आपको ऑप्शन में दिया हो और के दिया होगा कि उपरोक्त सभी। क्लियर है? तो क्वेश्चन का पैटर्न कुछ भी हो सकता है, बस आपका कंसेप्ट क्लियर रहेगा, आप आसानी से क्लिक कराओगे। देखिए गुलजारी लाल जो नंदा है ये समाज सेवा के क्षेत्र में इनको मिला था। योजना आयोग ने दो बार उपाध्यक्ष बनाए हैं इनको, यो, योजना आयोग के दो बार उपाध्यक्ष रहे गुलजारी लाल नंदा। उन्नीस और उन्नीस में भारत के अंतरिम प्रधानमंत्री के रूप में भी इन्होंने काम किया था। वही अरुणा आसफ अली की बात करें तो समाज सेवा के लिए इनको दिया गया था। क्लियर है, भारत रत्न पुरस्कार। भारत के स्वतंत्रता संग्राम में एक प्रमुख भूमिका इन्होंने निभाई। उन्नीस सौ अट्ठावन में दिल्ली का पहले महापौर ये बने अरुणा आसफ अली। वहीं एपीजे अब्दुल कलाम जी की बात करें तो उनको विज्ञान के क्षेत्र में मिला। एक प्रशंसित एरोस्पेस और रक्षा वैज्ञानिक थे ये। क्लियर है, integrated guided missile development programme के पीछे इनका हाथ था। 2002 से 2007 तक भारत के राष्ट्रपति रहे थे। अगला क्वेश्चन है, अनुच्छेद तेईस चौबीस किससे संबंधित है? सही जवाब रहेगा शोषण के खिलाफ अधिकार से। ये क्वेश्चन दो तीन चार बार रिपीट आपका हो चुका है, आज वापस से ये क्वेश्चन बना है। क्लियर है? तो अनुच्छेद तेईस चौबीस शोषण के खिलाफ अधिकार से संबंधित है। अनुच्छेद तेईस मानव तस्करी और जबरन श्रम पर प्रतिबंध लगाता है और उन्नीस सौ छप्पन में अनैतिक तस्करी रोकथाम अधिनियम पारित किया गया था। बंधुआ श्रम प्रणाली उन्मूलन अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर में पारित किया गया था। सर्वोच्च न्यायालय ने माना कि संपत्ति का जो अधिकार है एक मानव अधिकार है। 1978 में चौवालीसवें संविधान संशोधन के तहत संपत्ति का जो अधिकार है एक मौलिक अधिकार होना समाप्त हो गया। इसे अनुच्छेद तीस ए यानी कि तीन सौ ए के तहत संवैधानिक अधिकार बनाया गया था। अगला क्वेश्चन है गाइस हमारा, बेरी बेरी रोग जो होता है, बेरी बेरी रोग किसकी कमी से होता है? तो बेरी बेरी जो रोग होता है ये थायमीन की कमी से होता है। Thiamine beri beri vitamin B one की कमी से होने वाला रोग है। तो विटामिन बी वन नहीं दे रखा था, आपको दे रखा था थायमीन, है ना। तो थायमीन आपका करेक्ट आंसर रहेगा। और विटामिन बी वन की कमी से होने वाला है कुसोन कुपोसो कुपोस कुपोषण जन यानी कि कुपोषण जन्य रोग है ये बेसिकली। इसे थायमीन की कमी के नाम से भी जाना जाता है, विटामिन बी वन की कमी को। बेरी बेरी का अर्थ क्या होता है? चल नहीं सकना सकता, बेरी बेरी का अर्थ है। बेरी बेरी दो प्रकार के होता है, नम बेरी बेरी और शुष्क बेरी बेरी, तो याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, विधानसभा सदस्यों की अयोग्यता का निर्धारण कौन करता है? तो अध्यक्ष करते हैं, विधानसभा अध्यक्ष। विधानसभा सदस्यों की अयोग्यता का निर्धारण विधानसभा अध्यक्ष के द्वारा किया जाता है। राज्यपाल के पास राज्य सरकार की बर्खास्तगी और राज्य विधानसभा के निलंबन या विघटन की सिफारिश करने की शक्ति होती है। विधानसभा बैठकों की जो अध्यक्षता करता है ये स्पीकर करता है या अध्यक्ष करता है। अगला क्वेश्चन है, पहली बार भारतीय रुपया का अवमूल्यन कब हुआ था? सही जवाब रहेगा उन्नीस में। देखिए, भारत में अब तक तीन बार रुपए का अवमूल्यन हो चुका है। कब कब हुआ है? तो भारत में मुद्रा का अवमूल्यन तीन बार हो चुका है। उन्नीस सौ उनपचास में पहली बार हुआ था, दूसरी बार हुआ था उन्नीस सौ छाछठ में और तीसरी बार हुआ था उन्नीस सौ इक्यानवे में। तो 1949, 1966, 1991 ये तीन आपके वर्ष हैं जिसमें मुद्रा का अवमूल्यन हुआ था। भारत में उन्नीस सौ सैंतालीस से अभी तक तीन बार मुद्रा का अवमूल्यन हुआ है। भारतीय रुपये का अवमूल्यन क्रमशः उन्नीस सौ उनपचास, छाछठ तथा इक्यानवे और इक्यानवे बानवे ही बेसिकली इसको बोला जाता है। तो ये तीन बार बेसिकली हुआ है। अवमूल्यन का मतलब क्या होता है? प्रशासनिक निर्णय द्वारा विनिमय दर में की गई कटौती को अवमूल्यन बोला जाता है। क्लियर है? अगला क्वेश्चन है 2011 की जनगणना के अनुसार सबसे अधिक अनुसूचित जनजाति वाला राज्य कौन सा है? पंजाब है। क्लियर है? यहाँ पर आपसे क्वेश्चन में हो सकता है कि सबसे अधिक पूछा हो या सबसे कम पूछा हो, दोनों में से कोई भी आपका पूछा गया था, दोनों का आंसर यहाँ पर हम आपको दे रहे हैं। हो सकता है सबसे अधिक पूछा हो, हो सकता है सबसे कम पूछा गया हो। हम क्लियर आपको बता रहे हैं, बिल्कुल भी कंफ्यूज आपको नहीं कर रहे हैं। क्लियर है? हमें जिन्होंने बताया है उन्होंने ये वर्ड इस पर कम फोकस किया था, तो हम इसीलिए बता रहे हैं, हो सकता है सबसे ज़्यादा भी पूछा गया हो, सबसे कम भी पूछा गया, दोनों में से एक आपका आया था। तो सबसे अधिक जो अनुसूचित जनजाति वाला राज्य कौन सा है जनगणना 2011 के अनुसार, तो ये पंजाब है। सबसे कम अनुसूचित जनजाति, माफ कीजिएगा, अनुसूचित जाति वाला जिसको एससी बोला जाता है, एससी बोला जाता है, अनुसूचित जाति वाला राज्य, तो ये उत्तर प्रदेश है। सबसे कम उत्तर प्रदेश, सबसे अधिक पंजाब। अनुसूचित जाति की आबादी की सघनता पंजाब में सबसे अधिक है, जिसमें एससी समुदाय की आबादी अट्ठाईस दशमलव नौ प्रतिशत है। क्लियर है? देखिए डिटेल यहाँ पर हम कवर करते हैं। और हिमाचल प्रदेश और पश्चिम बंगाल में एससी समुदाय से जो आबादी है ये पच्चीस दशमलव दो प्रतिशत और तेईस दशमलव पाँच प्रतिशत है। यानी कि सबसे ज़्यादा कौन सा है? पंजाब में है, उसके बाद में है इसमें हिमाचल प्रदेश में, और उसके बाद में आता है पश्चिम बंगाल में। और उत्तर प्रदेश जो है एससी समुदाय बीस दशमलव सात प्रतिशत आबादी के साथ में सबसे कम है। तो यही बेसिकली क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है। अगला क्वेश्चन है हमारा 2023 में शास्त्रीय नृत्यों की सूची में किसे शामिल किया गया था? सही जवाब रहेगा छऊ को। छऊ को 2023 में शास्त्रीय नृत्यों की सूची में शामिल किया गया। भारत के सांस्कृतिक मंत्रालय ने 2023 में छऊ को भारतीय शास्त्रीय नृत्यों की सूची में शामिल किया। इससे भारत में शास्त्रीय नृत्यों की जो संख्या है कुल नौ हो जाती है। छऊ जो है नकाबपोश नृत्य का एक अनूठा रूप है। इसे झारखंड के पूर्व राज्य सरायकेला के शाही परिवार ने संरक्षित किया। अगला क्वेश्चन है हमारा, कुचिपुड़ी नृत्य का जन्म कहाँ हुआ? इस तरह से क्वेश्चन बनाए। ये एक और तरह से क्वेश्चन बनता है कि नृत्य शैली कुचिपुड़ी का जन्म किस भाग से हुआ था? सही जवाब रहेगा आंध्र प्रदेश से। कुचिपुड़ी आठ प्रमुख भारतीय शास्त्रीय नृत्यों में से एक है। यहाँ भारत के आंध्र प्रदेश के कृष्णा जिले से शुरू होता है, में शुरू होता है और यहाँ एक नृत्य नाटक प्रदर्शन करते हैं जो जिसकी उत्पत्ति जो है प्राचीन हिंदू संस्कृत पाठ नाट्य शास्त्र से हुई है। क्लियर है? कुचिपुड़ी हिंदू भगवान कृष्ण पर आधारित है। इसे आमतौर पर यक्षगान के नाम से भी जाना जाता है। अगला क्वेश्चन है हमारा 2023 में डैश संगीत समारोह में किसे सम्मानित किया गया था? इस तरह से चीज़ें थी। यहाँ पर जो एग्जैक्ट वर्ड था वो वो भूल चुके हैं जिन्होंने ये क्वेश्चन बताया है। तो प्रसिद्ध कर्नाटक गायक और पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित बॉम्बे जयश्री को संगीत अकादमी द्वारा 2023 के संगीत कलानिधि पुरस्कार के लिए चुना गया है। तो ये डिटेल जो बताइए, हो सकता है यही क्वेश्चन आपका बना हो। क्लियर है? इससे पहले भी ये क्वेश्चन बन चुका है, तो ये क्वेश्चन ज़्यादा पॉसिबिलिटी है कि क्वेश्चन आपका यही पूछा होगा। तो बॉम्बे जयश्री आपका ऑप्शन में दिया होगा। नृत्य के लिए कृत्य, देखिए नृत्य के लिए नृत्य कलानिधि पुरस्कार वसंत लक्ष्मी नरसिम्हाचारी को दिया गया। अगला क्वेश्चन है, मोहम्मद गौस का मकबरा कहाँ पर है? सही जवाब रहेगा ग्वालियर में। मोहम्मद गौस का मकबरा ग्वालियर में। मोहम्मद गौस का मकबरा ग्वालियर जिले में स्थित है और मकबरा जो है मुगल शैली की वास्तुकला में बनाया गया है। मोहम्मद गौस के मकबरे का निर्माण बलुआ पत्थर से किया गया। मोहम्मद गौस का, मोहम्मद जो गौस थे ये अफगान राजकुमार था। शुरुआती मुगल शैली पर भी बनाया गया था और इस मकबरे में छेद वाली पत्थर की तकनीक का इस्तेमाल किया गया था जो कि लेस की तरह नाजुक होता था। अगला क्वेश्चन है, भीमराव अंबेडकर ने 1956 में कौन सा धर्म अपना लिया था? सही जवाब रहेगा बौद्ध धर्म। भीमराव अंबेडकर ने 1956 में बौद्ध धर्म को अपनाया था। क्लियर है? वे संविधान की प्रारूप समिति के अध्यक्ष थे और वे भारत के पहले कानून मंत्री भी थे। उन्हें बाबा साहेब के नाम से जाना जाता है। 1990 में उन्हें मरणोपरांत भारत रत्न से सम्मानित किया गया। अगला क्वेश्चन है, एफ डबल आई का फुल फॉर्म क्या होता है? तो एफ डबल आई का फुल फॉर्म होता है फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स, यानी कि विदेशी संस्थागत निवेशक। इसको बोला जाता है विदेशी संस्थागत निवेशक। एफ डबल आई को हॉट मनी के नाम से भी जाना जाता है। तो एफ डबल आई एक निवेशक या निवेश निकाय है जो देश के बाहर मौजूद होता है, फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स। अगला क्वेश्चन है, सुब्बू लक्ष्मी को नोबेल पुरस्कार कब मिला था? इस तरह से उन्होंने बताया है हमें। ये क्वेश्चन दो तरह से पूछा जाता है, या तो आपसे पूछा होगा कि सुब्बू लक्ष्मी को जो है भारत रत्न कब मिला था, इस तरह से बन चुका होगा आपका, या फिर पूछा होगा सुब्बू लक्ष्मी को रेमन मैग्सेसे पुरस्कार, जिसको एशिया का नोबेल पुरस्कार बोला जाता है, ये कब मिला, है ना। तो इसमें से कुछ भी आपका पूछा गया होगा, आपको सही जवाब का जो आंसर है, जो भी पूछा गया होगा आपको आंसर इस वीडियो में मिल जाएगा। देखिए 1974 में रेमन मैग्सेसे पुरस्कार मिला था सुब्बू लक्ष्मी को, जिसको एशिया का नोबेल पुरस्कार कहा जाता है। तो मदुरे सन्मुख सन्मुख दिवु सुब्बू लक्ष्मी इनका पूरा नाम है। सोलह, देखिए मदुरे तमिलनाडु की एक भारतीय कर्नाटक संगीत की गायिका थी। वह भारत के सर्वोच्च नागरिक सम्मान भारत रत्न से सम्मानित पहली संगीतकार थी, है ना। तो क्वेश्चन बन सकता है कि भारत रत्न से सम्मानित होने वाली पहली संगीतकार कौन थी? इनका नाम है एम एस सुब्बुलक्ष्मी। प्रसिद्ध भारतीय, देखिए प्रसिद्ध भारतीय कर्नाटिक गायिका एम एस सुब्बुलक्ष्मी को वर्ष उन्नीस सौ अंठानवे में भारत रत्न से सम्मानित किया गया था। कब किया गया था भारत रत्न से सम्मानित? उन्नीस सौ अंठानवे में।
वे रेमन मैग्सेसे पुरस्कार से सम्मानित होने वाली पहली भारतीय संगीतकार बनी। तो भारत रत्न से सम्मानित होने वाली पहली संगीतकार भी यही थी और रेमन मैग्सेसे पुरस्कार से सम्मानित होने वाली भी पहली भारतीय संगीतकार यही बनी थी। एम एस सुब्बुलक्ष्मी को उन्नीस सौ चौहत्तर में रेमन मैग्सेसे पुरस्कार मिला था और इसे एशिया का नोबेल पुरस्कार माना जाता है। अगला क्वेश्चन है, स्वतंत्रता के बाद डॉक्टर डैश डैश इस तरह से कोई क्वेश्चन था, ये एग्जैक्ट नहीं मिल पाया है। तो स्वतंत्रता के बाद डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने भारत के संविधान की प्रारूप समिति की अध्यक्षता की थी। वे भारत के पहले कानून और न्याय मंत्री थे। क्लियर है? तो याद रखिएगा। इसके अलावा उन्हें भारत के संविधान का वास्तुकार माना जाता है। डॉक्टर बी आर अंबेडकर एक बहुआयामी प्रतिभा के धनी थे और वे एक उत्कृष्ट बुद्धिजीवी, प्रकांड विद्वान, सफल राजनीतिज्ञ, कानूनविद, अर्थशास्त्री और जनप्रिय नायक थे। अगला क्वेश्चन है, डांडिया राउफ कहाँ का लोकनृत्य है? सही जवाब रहेगा जम्मू कश्मीर का। नृत्य साधारण फुटवर्क से बना है, जिसे चक्री भी कहा जाता है। और पंवारिया बिहार का लोकनृत्य है। डांडिया रास गुजरात का लोकनृत्य है। तो आपसे डांडिया राउफ पूछा है तो ये आपका हो जाएगा जम्मू कश्मीर का। अगला क्वेश्चन है, गोपाल कृष्ण गोखले ने हिंदू मुस्लिम एकता का दूत किसको कहा है? तो सही जवाब रहेगा अली जिन्ना को। गोपाल कृष्ण गोखले ने मोहम्मद अली जिन्ना को मुस्लिम एकता का दूत कहा था। गोखले जिन्ना के राजनीतिक गुरु थे। क्लियर है? गोखले जो है जिन्ना के राजनीतिक गुरु थे और कांग्रेस के उदार खड़े नेता थे। गोखले ने कहा था कि जिन्ना ने जिन्ना में सच्चा सामान है और सभी संप्रदायवादी पूर्वाग्रह से मुक्ति उन्हें हिंदू मुस्लिम एकता का सर्वश्रेष्ठ राजदूत बनाएगी। क्लियर है? तो आप देख के जाइएगा। गाइज ये क्वेश्चन हमें जीके के मिले थे, आज थोड़े से कम क्वेश्चंस मिल पाए, बट हम आगे से कोशिश करेंगे कि जीके के क्वेश्चंस एज इट इज आपको हम पूरे के पूरे देने की कोशिश कर पाए। क्लियर है? कंप्यूटर की बात करें, कंप्यूटर में क्वेश्चन बना है, ईमेल में क्या क्या नहीं होता है, इस तरह से क्वेश्चन था, ये एग्जैक्ट नहीं मिल पाया है। इंटरनेट से क्वेश्चन बना है, कॉपी के लिए कौन सी शॉर्टकट की होती है, तो कंट्रोल प्लस सी होती है, कंट्रोल प्लस सी। और ये शॉर्टकट की से हर दिन तीन चार तीन चार क्वेश्चंस बन रहे हैं, तो इस टॉपिक को आप अच्छे से देखकर जाए। मैथ्स में एस आई सी आई से क्वेश्चन बनाए, L C M S C F से क्वेश्चन बनाए, सिंप्लीफिकेशन यानी कि आपका सरलीकरण वाला जो टॉपिक है इससे क्वेश्चन आपका बनाए, ज्योमेट्री से भी क्वेश्चन आपका बनाए, रीजनिंग में पांच से क्वेश्चन बनाए, पेपर कटिंग से बनाए, दर्पण प्रतिबिंब से क्वेश्चन पूछा गया और सिटिंग अरेंजमेंट से क्वेश्चन बनाए। तो यहाँ पर हमने मैथ्स, रीजनिंग, कंप्यूटर और जीके जीएस है ना, इन सभी के काफ़ी अच्छे तरीके से आपको सारा का सारा एनालिसिस बताया है कि किस तरीके से कहाँ से कैसे क्वेश्चंस आपके बने। I think काफ़ी हद तक आपको आइडिया यहाँ से लगा होगा। क्लियर है गाइस? इस वीडियो की पीडीएफ के लिए आप टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिएगा, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी, वहां से डायरेक्टली टेलीग्राम पर आप रिडायरेक्ट हो सकते हैं। क्लियर है? इससे पहले की सारी पीडीएफ हमने टेलीग्राम पर ही अपडेट कर दी है। हमारी एप्लीकेशन को डाउनलोड नहीं किया तो एप्लीकेशन को भी कर लीजिएगा, डिस्क्रिप्शन में इसके भी लिंक आपको मिल जाएगी। साथ ही गाइस चैनल को अगर आप सब्सक्राइब अभी तक नहीं किया तो आप सभी से रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर सेलेक्ट कर दीजिएगा, ताकि जो भी नया वीडियो है सबसे पहले आप सभी के लिए उसका नोटिफिकेशन आपको मिल पाए। इसके साथ ही इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ में। और आपके लिए स्पेशल अनाउंसमेंट ऑलरेडी हम आपको बता चुके हैं, वापस से बता देते हैं। एसएससी जीडी, एसएससी जीडी के लिए एसएससी जीडी के लिए स्पेशल जो क्लासेस है हमारी जल्द ही स्टार्ट होंगी। बस ये एनालिसिस आपको कवर करवा दें हम तीन तारीख तक। तीन तारीख के बाद में जल्द ही हम एसएससी जीडी के लिए एक एडवांस सीरीज लेकर आएंगे आपके लिए। ये जितने भी अपन एसएससी वाले क्वेश्चंस Delhi Police में आपके पूछे जा रहे हैं, सारे के सारे टॉपिक हम आपको स्पेशल फॉर्मेट में, एमसीक्यू फॉर्मेट में, वन लाइनर में, टेस्ट सीरीज के माध्यम से फ्री वाली, और जो पेड कोर्स है वो भी हम आपको फ्री में यहाँ पर कवर करवा देंगे इसी चैनल पर। तो आप बने रहिएगा इस चैनल के साथ में, क्योंकि काफ़ी एडवांस कंटेंट यहाँ पर अब आपको मिलने वाला है। पहले हम आपको जो है एसएससी के लिए कंटेंट प्रोवाइड नहीं करते थे, बट अब से हम आपको एसएससी के लिए भी एक से बढ़कर एक कंटेंट आपके लिए लेकर आएंगे और पूरे के एज it is जो क्वेश्चंस जो आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, यानी कि पेड जो कोर्स है वो आपको पूरा फ्री में यहाँ पर करवाया जाएगा। सो आप सभी से रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा, जैसे ही जो भी आपके लिए वीडियो आएगा सबसे पहले उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। क्लियर है? खैर इस वीडियो को एंड करते हैं, क्योंकि मिलते हैं अब हम हमारे 2nd shift के एनालिसिस के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।